नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। पूरे देश भर में डेवलपमेंट के जिस प्रकार से कार्यक्रम चल रहे हैं और देश विकास की राह पर है, उसमें सबसे बड़ा रोल अगर किसी का कुछ बनता है तो वो है एक्विजिशन लॉ का। क्योंकि अगर आपको रोड बनानी है तो ज़मीन एक्वायर करनी पड़ेगी, रेलवे ट्रैक बनाना है तो ज़मीन एक्वायर करनी पड़ेगी, कुछ इंडस्ट्रियलाइजेशन करना है तो ज़मीन एक्वायर करनी पड़ेगी। कुल मिलाकर सरकार अगर कुछ बहुत अच्छा करना चाहती है तो उसके लिए ये अति आवश्यक है कि उसका लैंड एक्विजिशन का लॉ बहुत अच्छा हो। अब लैंड एक्विजिशन का लॉ मैं आपको बताऊं कि 1978 से पहले तक फंडामेंटल राइट होता था भूमि, यानी कि मेरी भूमि मेरी अनुमति के बगैर सरकार नहीं ले सकती थी। आर्टिकल नाइनटीन वन एफ हुआ करता था। 1978 में जो सरकार बैठी उसने क्या किया कि फंडामेंटल राइट से हटाकर इसको कॉन्स्टिट्यूशनल राइट कर दिया, यानी कि अब आर्टिकल नाइनटीन वन ए नाइनटीन वन एफ नहीं होगा, अब आर्टिकल थ्री हंड्रेड ए होगा। तो जाहिर सी बात है कि अब ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, ना कि फंडामेंटल राइट। फंडामेंटल राइट नहीं है। इसका मतलब ये हो गया कि सरकार किसी की भी अगर उसके प्रोजेक्ट में कुछ सरकारी पर्पस के लिए, राष्ट्र के पर्पस के लिए, लोक निर्माण के लिए ज़मीन की आवश्यकता है तो फिर वो ज़मीन एक्वायर कर लेगी और आपको कॉम्पनसेशन दे देगी। लेकिन आपका चूंकि कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है इसलिए कॉम्पनसेशन निश्चित रूप से मिलेगा। बाद में सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर आए जिसमें ये कहा गया कि कॉम्पनसेशन मार्केट रेट से होना चाहिए, मार्केट रेट से कॉम्पनसेशन मिलने लगा। फिर उसके बाद ये भी आया कि भाई कोई ज़मीन को एक्वायर कर रहा है तो मार्केट रेट से कॉम्पनसेशन देने के अलावा उसके रिहेबिलिटेशन की भी व्यवस्था सरकार को करनी पड़ेगी, यानी कि अब उसका पुनर्निवास कहाँ हो इसकी व्यवस्था सरकार को सोचनी पड़ेगी। बाद में योजना ये भी आई कि वो जो अथॉरिटी बनेगी, कंपनी बनेगी, प्रोडक्शन शुरू होगा या फिर वहाँ इंडस्ट्री लगेगी तो उसमें प्लेसमेंट भी परिवार के एक व्यक्ति का होगा। ये सब योजनाएं लगातार आती हैं। हालांकि मोदी जी गुजरात में मुख्यमंत्री थे तो मुख्यमंत्री रहते हुए उन्होंने जो कॉम्पनसेशन की नीति अपनाई थी उसमें ढाई गुना, तीन गुना, चार गुना पेमेंट किया जाता था, जो भी सर्कल रेट होता था या मार्केट रेट होता था उससे भी ज़्यादा। केंद्र में जब मोदी जी आए तो उन्होंने लैंड एक्विजिशन को, को लेकर कानून केंद्र में ले आए, वही कानून जो कि गुजरात का था। हालांकि सुप्रीम कोर्ट पहले ही कह चुका था कि लैंड एक्विजिशन के लॉ को लेकर लोग गुजरात के फॉर्मूले को क्यों नहीं अडॉप्ट करते। मोदी जी आए तो उन्होंने कोशिश की कि केंद्र में एक्विजिशन लॉ वही आ जाए जो गुजरात में था। राहुल गांधी उस समय आत्महत्या करने के लिए आगे आगे, आत्महत्या से मतलब है, मेरा मतलब आत्महत्या से नहीं है, राहुल गांधी उस समय रोड पर उतर आए, साहब सरकार गलत कर रही है, किसान की भूमि छीन ले रही है, किसान को भूमिहीन करे दे रही है, किसान का ये, किसान का वो, किसान ऐसा, किसान वैसा। आंदोलन शुरू हो गए, लंबे समय तक आंदोलन हुआ। मोदी जी की खास बात एक और है कि अगर देश की जनता कन्विंस नहीं हो पा रही है, देश की हमारी ही जनता है, उसमें अपना सम्मान उम्मान की कोई बात नहीं होती, अगर जनता कन्विंस नहीं हो पा रही है तो फिर हम विड्रॉ कर लेंगे, जब जनता को समझाने योग्य हो जाएंगे या जनता जब समझ जाएगी तब करेंगे। तो कुल मिलाकर वो एक्विजिशन की पॉलिसी विड्रॉ हो गई। लेकिन 1970 के दशक में Delhi केंद्र बन गया। Delhi में सारे देश से लोग, अगल बगल के खासतौर से चार पांच स्टेटों से लोग Delhi आने लगे। Delhi में जॉब बढ़ रहा था। तो Delhi की मतलब केंद्र सरकार ने ये योजना बनाई, क्योंकि उस समय तो Delhi केंद्र शासित प्योर हुआ करती थी और Delhi में कोई सरकार नहीं थी। तो केंद्र ने ये योजना बनाई कि Delhi के चारों ओर हम डेवलपमेंट करेंगे और डेवलपमेंट करके ये जो Delhi है, Delhi को सेव करेंगे और जो आबादी बढ़ रही है उसको वहाँ कराएंगे। इसी को Delhi एनसीआर कहते हैं, ठीक, नेशनल कैपिटल टेरिटरी। अब उसमें UTTER PRADESH का मामला था। UTTER PRADESH में नोएडा को डेवलप करने का विचार किया गया कि नोएडा डेवलप करेंगे। नोएडा डेवलपमेंट अथॉरिटी ने डेवलप करना शुरू किया, ज़मीनें एक्वायर करनी शुरू की, ज़मीन के एक्विजिशन के लॉ बने UTTER PRADESH डेवलपमेंट अथॉरिटी एक्ट के तहत। फिर बाद में पता लगा कि नहीं, ग्रेटर नोएडा में भी अब और क्षेत्र बढ़ाना पड़ेगा, तो ग्रेटर नोएडा का क्षेत्र बढ़ाया गया, ओखला जैसी इंडस्ट्री वहाँ पर लगाई गई। लेकिन कानून में एक संशोधन कर दिया गया। कानून में संशोधन वो भी हाई कोर्ट के ऑर्डर से हुआ मुझे लगता है जहाँ तक, कि भाई ज़मीन एक्वायर करेंगे तो ज़मीन एक्वायर करते समय पुश्तैनी ज़मीन और जो बाद में आकर बसा होगा, इन दोनों की ज़मीनों में फ़र्क लगाएंगे, यानी कि उनकी ज़मीनें कैसी हों या उनकी ज़मीनों में डिस्टिंक्शन लेकर आएंगे और तब ज़मीनें एक्वायर की जाएंगी और उसका कॉम्पनसेशन वैसे ही दिया जाएगा। तो जो ज़मीन, जैसे मैंने कहा कि तमाम तरह के कानून बीच में आते रहे, जो ज़मीनें केंद्र ने, जो ज़मीनें उस समय की सरकार ने, मतलब UTTER PRADESH सरकार ने अपने यहाँ डेवलपमेंट करने के लिए एक्वायर की, उसमें जो पुश्तैनी ज़मीन थी उसको पंद्रह परसेंट एक्स्ट्रा, फिर जो उस क्षेत्र में जो एक्विजिशन हुआ उसका दस परसेंट हाउसिंग के लिए होगा, उसमें अलॉटमेंट उनको, और इसके अतिरिक्त जो पंद्रह परसेंट दिया है वो तो दिया ही दिया है, इसके अतिरिक्त और बोनस देंगे, ये तय कर लिया सरकार ने। लेकिन पुश्तैनी ज़मीन जिसकी होगी, जिनकी आत्मा उससे अटैच्ड होगी, उनके लिए करेंगे, बाकी सबके लिए नहीं करेंगे। कॉम्पनसेशन दे दिया गया। कॉम्पनसेशन देते समय एग्रीमेंट करवा लिया गया कि भाई ये होगा। मामला जो जिन जो जिनकी पुश्तैनी ज़मीन नहीं थी, जिन्होंने बाद में खरीदी थी, वो हाई कोर्ट चले गए। हाई कोर्ट से उन्होंने कहा कि साहब ये तो ठीक नहीं है। हाई कोर्ट ने कहा ये उचित क्लासिफिकेशन है, क्योंकि जो लोग भी पुश्तैनी ज़मीनों पर थे उनकी आत्मा वहाँ जुड़ी हुई है, उनका हृदय वहाँ जुड़ा हुआ है, वो लोग ये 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 और सही क्लासिफिकेशन है।
सुप्रीम कोर्ट मामला आ गया। दो जजों की बेंच ने अभी हाल ही में, मतलब कल ही जजमेंट दिया और उस जजमेंट पर उन्होंने कहा कि साहब देखो क्लासिफिकेशन तो ठीक है, लेकिन ये रीजनेबल क्लासिफिकेशन नहीं है, क्योंकि रीजनेबल क्लासिफिकेशन हम सिर्फ उसको कह सकते हैं जिसमें कि आप भेदभाव ना करें। तो पुश्तैनी ज़मीन और बाद में खरीदी खरीदी हुई ज़मीन, इसमें आप भेदभाव करते हैं तो ये भेदभाव ठीक नहीं है, क्लासिफिकेशन नहीं है। इसलिए कोई भी ज़मीन सरकार एक्वायर करेगी तो वो एक्वाजिशन का सेम टाइप ऑफ रेट देगी। सेम टाइप ऑफ रेट से मतलब मार्केट में जो रेट होगा वो रेट देगी। अगर बोनस दूसरों को दिया जा रहा है जिनकी पैतृक ज़मीन है उनको दिया जा रहा है तो बोनस उनको भी मिलेगा जिनकी पैतृक ज़मीन नहीं है। और जो फैसिलिटी पैतृक ज़मीन वालों को मिलेंगी वही फैसिलिटी उनको भी मिलेंगी जिनकी वो पैतृक ज़मीन ना होकर उन्होंने खरीदी है। तो कोर्ट ने कहा कि आर्टिकल 14 ध्यान में रखिए, और आर्टिकल 14 ये कहता है कि इक्वलिटी हम सब में रखेंगे। अब आप इक्वलिटी यहाँ पर नहीं रखेंगे तो कैसे चलेगा? इसलिए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट आया, दो जजों की बेंच का जजमेंट आया, उन्होंने साफ तौर पर क्लासिफिकेशन को डिनाई कर दिया और कहा रीजनेबल क्लासिफिकेशन नहीं है। इसलिए हाई कोर्ट के ऑर्डर को पलटते हुए लोगों को समान रूप से कॉम्पनसेशन मिले ऐसी व्यवस्था कर दी गई। मुझे लगता है केंद्र सरकार ने जो कानून पास करने की कोशिश की थी मोदी जी के नेतृत्व में, वो कानून देश का सबसे बेस्ट कानून था। आज भी राहुल गांधी उस पर अड़कर उसको पीछे तो करवा गए, लेकिन लैंड एक्विजिशन स्टेट सब्जेक्ट है, राज्य का विषय है। केंद्र कानून बनाकर राज्यों के अलग-अलग राज्यों में अलग-अलग तरीके से लैंड एक्विजिशन होता है, उस एक्विजिशन के खिलाफ एक सिंपल पूरे देश में एक्विजिशन की व्यवस्था हो, इसलिए किसी को भी कोई समस्या ना हो, अलग-अलग राज्यों के आधार पर कोई भेदभाव ना हो। ये केंद्र ने कोशिश की कि हम ऐसा कानून बनाएंगे। राहुल गांधी उस पर अड़े थे, लेकिन आज भी क्या किसान की कंसेंट के बगैर ज़मीन खरीदी जा सकती? यस, एब्सोल्युटली खरीदी जा सकती है और खरीदी जा रही है। जो जो पॉइंट वो लेकर आए थे, चूंकि आर्टिकल 19(1)(f फंडामेंटल राइट ही नहीं बचा था 1978 के बाद, तो फिर सवाल ये पैदा होता है जब फंडामेंटल राइट ही नहीं बचा था तो फिर उस उसे फंडामेंटल राइट उस उसका एक्विजिशन अगर करेगी सरकार, कोई भी राज्य सरकार, तो वो कैसे करे कैसे करेगी, वो कैसे आप बचा सकते हैं? क्योंकि आपका फंडामेंटल राइट, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट का मतलब है तो कॉम्पनसेशन आपको मिलेगा ही मिलेगा, आपकी ज़मीन सरकार फ्री में नहीं ले सकती। तो फिर यहाँ पर राहुल गांधी जिस वजह से जो आंदोलन कर रहे थे वो विषय तो वो वजह तो सार्थक नहीं है। इसलिए नुकसान आफ्टर ऑल किसान का हो गया है, नुकसान आफ्टर ऑल उसका हो गया जिसकी ज़मीन है। क्यों? क्योंकि यूनिवर्सल देश भर में सेंट्रल लॉ पास ही नहीं होने दिया। ऑर्डिनेंस हुआ था, ऑर्डिनेंस भी सरकार को वापस लेना पड़ा था, ऑर्डिनेंस पास ही नहीं होने दिया था। इसलिए राज्य सरकारें अपने अपने राज्यों में अलग अलग तरीके से एक्विजिशन करती हैं और तमाम तरह के, जैसा ये भेदभाव की बात आई, तमाम तरह के भेदभावों की चर्चा भी करती हैं और भेदभाव करती भी हैं। अलग अलग जहाँ नेताओं की ज़मीनें हैं वहाँ ज़मीनों का कॉम्पनसेशन अच्छा मिलता है, जहाँ रिश्तेदारों की ज़मीनें हैं कॉम्पनसेशन अच्छा मिलता है। तो अलग अलग ज़िले में अलग अलग रेट से कॉम्पनसेशन दिया जाता है, अलग अलग फार्मूले अपनाए जाते हैं, अलग अलग तरीके अपनाए जाते हैं, जो मुझे लगता है हमारे देश के लिए अच्छा नहीं है। हालांकि मोदी जी ने करने का प्रयास किया था, लेकिन राहुल गांधी तो राहुल गांधी हैं, वो जो कर गए उसका किसी के पास कोई जवाब नहीं। लेकिन यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने जिस प्रकार से कहा कि ये जो क्लासिफिकेशन है ये रीजनेबल क्लासिफिकेशन नहीं है, दो ओनर्स के बीच में अगल बगल की ज़मीन में अलग अलग कॉम्पनसेशन नहीं किया जा सकता और ये आर्टिकल 14 का उल्लंघन है। मुझे लगता है कि सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट स्वागत योग्य है। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।